नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। विधायक दीपिका ने बीच सड़क पर गंदे पानी में स्नान करने लगी। महगामा विधायक दीपिका पांडे सिंह बुधवार की सुबह सुबह एक अलग रंग में दिखी। बता दें, विधायक बीच सड़क पर ही बैठकर गंदे पानी में स्नान करने लग गई। विधायक की इस एक्शन को देखकर हर कोई हैरत में पड़ गए। दरअसल विधायक लंबे समय से खराब पड़ी सड़क की स्थिति का विरोध कर रही थी और इस रोड की स्थिति को जल्द सुधार करने की मांग को लेकर मुखर थी। बता दें कि मेहरमा के राष्ट्रीय राजमार्ग 133 मेहरमा पिरोजपुर सिद्धू कान्हू चौक पर सड़क की स्थिति लंबे समय से खराब है। इस सड़क पर आए दिन दुर्घटनाएं भी होती रहती है, लेकिन अब तक इस सड़क की मरम्मत नहीं कराई गई। विधायक ने कहा है कि लंबे समय से एनएचएआई द्वारा आश्वासन के बावजूद सड़क नहीं बन पा रही है। Ranchi में 9 अक्टूबर को भारत दक्षिण Africa one day cricket match. JSCA अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में 9 अक्टूबर को होने वाले वनडे मैच की तैयारियां जोरों पर चल रही है। पूरे स्टेडियम को एक नया लुक देने का प्रयास किया जा रहा है। बता दें, चालीस हजार की क्षमता वाले इस खूबसूरत स्टेडियम की हर तैयारियों पर जेएससीए अधिकारी की पैनी नज़र है। स्टेडियम के चारों तरफ फेंसिंग का काम अंतिम चरण में है। जेएससीए के अध्यक्ष संजय सहाय ने बताया है कि राजधानी में इस समय मानसून की बारिश लगातार हो रही है, लिहाजा जेएससीए के सभी नौ पिचों को कवर कर दिया गया है। मैदान के चारों तरफ फैली हरी घास इशारा कर रही है कि इस बार मैच के बेहतरीन आयोजन में कोई कोर कसर नहीं छोड़ा जा रहा है। Raju Shrivastav के निधन पर cm Hemant ने जताया दुख। कॉमेडियन Raju Shrivastav के निधन से उनके प्रशंसकों में शोक की लहर है। वहीं इस घटना के बाद पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री में मातम छा गया है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और कई नेताओं ने उनके निधन पर शोक जताया है। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने भी ट्वीट करते हुए दुख जताया है। बता दें कि कॉमेडियन Raju Shrivastav का अंठावन वर्ष की उम्र में आज यानी बुधवार को दिल्ली के एम्स में निधन हो गया। दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में भर्ती Raju Shrivastav को लगातार इकतालीस दिन से होश नहीं आया था। आज सुबह हार्ट अटैक के कारण उनका निधन हो गया। श्री बंशीधर नगर में बाजार बंद। गत 10 सितंबर की देर शाम प्रशासन के द्वारा श्री बंशीधर नगर में मेसर्स महाकाल ट्रेडर्स के प्रोपराइटर ऋतिक कुमार का गेहूं लदा ट्रक जब्त कर प्राथमिकी किए जाने के विरोध में बुधवार को Palamu chamber of commerce and industries स्थानीय निकाय की ओर से न्याय की मांग को लेकर बाजार बंद कर दिया गया। बाजार की सभी दुकानें चेंबर के आह्वान पर सुबह से ही बंद है। इस संबंध में चेंबर अध्यक्ष शंभूनाथ सौदागर ने बताया है कि प्रशासन के द्वारा किसानों से खरीदे गए गेहूं को जन वितरण प्रणाली का बताकर उसे जब्त कर प्राथमिकी दर्ज किया गया, जो सरासर गलत है। प्रशासन को जिससे गेहूं की खरीद की गई है उसका लिखित बयान दिखाया गया है।
पुरानी पेंशन योजना चुन सकेंगे Jharkhand के सरकारी कर्मचारी। Jharkhand सरकार ने अपने कर्मचारियों को नई या पुरानी पेंशन योजना चुनने का विकल्प दे दिया है। कर्मचारी 15 नवंबर 2022 तक विकल्प का चयन कर सकेंगे। उन्होंने इस संबंध में शपथ पत्र दायर करना होगा। सरकार की ओर से बुधवार को इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है। बता दें, वित्त विभाग की ओर से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि 1 दिसंबर 2004 से 31 अगस्त 2022 तक नई अंशदायी पेंशन योजना में नियुक्त कर्मचारी एक शपथ पत्र देकर पुरानी पेंशन योजना का विकल्प चुन सकेंगे। अगर कोई नई पेंशन योजना में बने रहना चाहता है तो उसे भी शपथ पत्र देकर उसकी जानकारी देनी होगी। अधिसूचना में कहा गया है कि पुरानी पेंशन योजना का विकल्प चुनने वालों को अनुलग्नक एक और नई पेंशन योजना का विकल्प चुनने वालों को अनुलग्नक दो में शपथ पत्र देना होगा। पारा शिक्षकों ने शिक्षा परियोजना का किया घेराव। राज्य के पारा शिक्षक जो अब सहायक अध्यापक कहलाते हैं, उन्होंने आज धुरवा स्थित शिक्षा परियोजना कार्यालय का घेराव किया। शिक्षकों ने यह घेराव दो माह से मानदेय नहीं दिए जाने की वजह से किया है। मौके पर सैकड़ों की संख्या में सहायक अध्यापक शामिल हुए हैं। यह उनका एक दिवसीय घेराव कार्यक्रम है जो एकीकृत सहायक अध्यापक मोर्चा की ओर से आयोजित किया गया है। इसमें कई जिले के सहायक अध्यापक शामिल हुए हैं। बता दें, इस संबंध में मोर्चा की ओर से बताया गया है कि राज्य के लगभग बासठ हजार सहायक अध्यापक जुलाई 2022 से लंबित मानदेय भुगतान सहित विभिन्न समस्याओं के समाधान नहीं पाने की स्थिति में आक्रोशित हैं। उन्होंने मांग की है कि जुलाई और अगस्त का लंबित मानदेय सहित दशहरा पर्व को ध्यान में रखते हुए सरकारी शिक्षकों कर्मियों की तरह सितंबर माह का मानदेय का भी भुगतान किया जाए। समग्र शिक्षा अभियान के तहत जिलों ने नहीं दिया सैंतीस करोड़ का जवाब। समग्र शिक्षा अभियान के सैंतीस करोड़ रुपए का हिसाब जिलों ने नहीं दिया है। शिक्षा विभाग द्वारा बार बार मौके देने के बाद भी राशि का उपयोगिता प्रमाण पत्र जमा नहीं किया गया। अब ऐसे लोगों पर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। राज्य के चौदह जिलों में अब तक 105 एफआईआर दर्ज कराया गया है। विभाग ने जिलों से पूछा है कि जिन लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है उनमें से कितने लोगों को अब तक जेल भेजा गया। बीईओ और डीएससी को इसकी समीक्षा करने के लिए कहा गया है। संबंधित जिले के डीसी और एसपी से मिलकर इसकी समीक्षा करने के लिए भी कहा गया है। जिनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है उनकी गिरफ्तारी सुनिश्चित करने को भी कहा गया है। बोकारो के लुगू पहाड़ में जड़ी बूटी का भंडार। बोकारो जिला के लुगू पहाड़ की तलहटी स्थित ललपनिया के कला संस्कृति भवन में बोकारो जिला वैद्य संगठन की ओर से जड़ी बूटी वैद्यों का पाँच दिवसीय प्रशिक्षण सह शोध शिविर लगाया गया। शिविर के क्रम में देश के विभिन्न हिस्सों से आए वैद्यों ने लुगू पहाड़ का भ्रमण किया। इस दौरान कई तरह की जड़ी बूटियों की खोज की गई। साथ ही वैद्यों ने लुगू पहाड़ व आसपास के निकट चट्टानों में निकली जड़ी बूटियों को जमा किया। भ्रमण के दौरान दूसरे प्रदेशों से आए वैद्यों ने बताया है कि जिन जड़ी बूटी की पहचान क्षेत्र के वैद्य नहीं कर पाए थे वो यहाँ मौजूद हैं। उन्होंने बताया है कि लुगू पहाड़ व आसपास के जंगलों में जड़ी बूटी औषधि का भंडार है। जरूरत है मिले जड़ी बूटी को शोध कर बीमारियों में उपयोग करने की। Jharkhand पुलिस अब पांच बड़े नक्सलियों की तलाश में। गुमला जिला की पुलिस को भाकपा माओवादी के पांच बड़े नक्सलियों की तलाश है, जिसमें बिहार राज्य के दो बड़े नक्सली शामिल हैं, जिनके Jharkhand राज्य में घूमने की सूचना भी है। साथ ही लातेहार जिला के एक नक्सली व चाईबासा जिला के दो नक्सली हैं। इन पांचों नक्सली पर Jharkhand राज्य सरकार ने इनाम की राशि घोषित कर रखी है। गुमला प्रशासन ने भी नक्सलियों के नाम पता जारी करते हुए इनाम की राशि की जानकारी गुमला जिला के लोगों को दी है। साथ ही नक्सलियों को पकड़ने में मदद करने या फिर गुप्त सूचना देने वाले लोगों को इनाम की राशि दी जाएगी। गुमला पुलिस ने इन पांचों नक्सलियों की तलाश के लिए अभियान भी जारी कर रखा है। पुलिस के नज़र में यह पांचों नक्सली फरार हैं और कई नक्सली वारदातों में शामिल रहे हैं। धनबाद पब्लिक स्कूल में शिक्षक ने दस रुपए लेने के बाद दी sanitary pad. Dhanbad public school Hirak branch में मानवता को शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है। स्कूल की नौवीं कक्षा की एक छात्रा को क्लासरूम में माहवारी शुरू हो गई, लेकिन स्कूल की शिक्षिका ने उसे तब तक सैनिटरी पैड नहीं दी जब तक उसने दस रुपये नहीं दिए। इस दौरान स्टाफ रूम से क्लास रूम के बीच चक्कर लगाना पड़ा। छात्रा की स्थिति लगातार खराब हो रही थी, लेकिन शिक्षिका पैसे के लिए उसे दौड़ाती रही। यह घटना 16 सितंबर की है। मंगलवार को छात्रा ने अभिभावक ने जिला शिक्षा पदाधिकारी भूतनाथ राजवार, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग और महिला आयोग से शिकायत की है। रातू किला में दुर्गा पूजा को लेकर भव्य तैयारी। दुर्गा पूजा की भव्यता की चर्चा होते ही हमारे मस्तिष्क में कोलकाता का दृश्य उभरता है। बता दें, भव्य पंडाल, बड़ी बड़ी प्रतिमाएं और चकाचौंध कर देने वाले साज सजा। पहले बड़ी संख्या में लोग शारदीय नवरात्र में कोलकाता घूमने जाते थे। कुछ ऐसा ही नज़ारा अब Ranchi में भी दिखेगा। बता दें, शहर में करीब 100 से ज़्यादा पंडाल बनते हैं, जिसमें एक दर्जन बड़ा पंडाल बनता है। यहाँ की भव्यता भी कोलकाता से कमतर नहीं होता। दूर दूर से लोग Ranchi का दुर्गा पूजा देखने आते हैं। शारदीय नवरात्र में पूजा उपासना के साथ साथ माँ को प्रसन्न करने के लिए बलि की भी काफ़ी पुरानी मान्यता है। बलि प्रथा लोगों की आस्था से जुड़ी है। अधिकतर जगहों पर जहां बकरे की बलि देकर मां को प्रसन्न किया जाता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.